आज के इस वीडियो में आप लोग सीखने वाले हैं पार्किन अभिक्रिया, जो कि एल्डिहाइड की एक रासायनिक अभिक्रिया है, वो भी एरोमेटिक एल्डिहाइड की। बेंजल्डिहाइड की क्रिया हम एसिटिक एनहाइड्राइड से कराते हैं तो हमें सिनेमिक अम्ल प्राप्त होता है। किसकी क्रिया बच्चों? आप लोगों को नाम से उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल तैयार करना पड़ेगा कि पार्किन अभिक्रिया में होता क्या है। हम बेंजल्डिहाइड की क्रिया कराते हैं एसिटिक एनहाइड्राइड से। बेंजल्डिहाइड का फॉर्मेट क्या बच्चों? ये आपके पास बेंजीन रिंग है और इसमें आपका सी एच ओ ग्रुप जुड़ा है, तो ये बेंजल्डिहाइड है। इसको हम एसिटिक एनहाइड्राइड से, एसिटिक एनहाइड्राइड का मतलब होता है सी एच थ्री सी ओ का होल ट्वाइस, ये सी एच थ्री सी ओ का होल ट्वाइस और इन दोनों के साथ ओ जुड़ा है। होल ट्वाइस मतलब दो है, है ना, सी एच थ्री सी ओ जो समूह है दो है, एसिटिक एनहाइड्राइड है। इसको जब हम क्रिया कराते हैं वो किसके उपस्थिति में क्रिया होती है? Sodium acetate. एसीटेट का फॉर्मेट है C H three C double O और सोडियम जुड़ गया तो सोडियम एसीटेट की उपस्थिति में क्रिया करता है, तो सिनेमिक अम्ल बनता है। सिनेमिक अम्ल कैसे बनता है? पहले आपका जो सी एच थ्री है, मैं आपको यहां से एक स्टेप बता दूं कि यहां से आपका सी एच थ्री है और ओ है, ये एक अलग से ग्रुप बनाता है और एक एच यहां से निकाल देगा, एक एच यहां से लेकर के पहले तो ये कन्वर्ट हो जाएगा C H three C O O H में, ये आपका एसिटिक अम्ल बना दिया और एक सिनेमिक अम्ल। अब सिनेमिक अम्ल कैसे आप लोग इसको तैयार करोगे बच्चों? हमारे पास ये बेंजीन रिंग है तो बेंजीन रिंग ही रहने दोगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इतना समझ में आएगा आपको, ठीक। यहाँ पे जुड़ा है सी एच, तो आप यहाँ पर सी एच ही कर दोगे, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब देखिए जरा, यहां से एच निकल गया आपका, यहां से एच निकल गया तो सी एच टू बचा है, ठीक। तो एक यहां से सी एच लेंगे, सी एच, फिर भी आपका भाई देखो एक एच इसके साथ चला गया, एक एच इस कार्बन के साथ है और ये हमारे पास सी ओ ऑलरेडी है, सी ओ दिख रहा है, एक ऑक्सीजन यहां से और यहां पे तीन एच थे ना, तीन एच थे, तो एक एच इसके पास चला गया, एक एच इसके पास, एक एच इसके पास। अब यहां पर बंध कंप्लीट नहीं हो रहा है तो द्विबंध बना दो, यही आपका सिनेमिक अम्ल है। पार्किन अभिक्रिया में यही आपका सिनेमिक अम्ल मिल गया कि सोडियम एसीटेट की उपस्थिति में बेंजल्डिहाइड की क्रिया एसिटिक एनहाइड्राइड से कराया तो सिनेमिक अम्ल बन गया। यही है पार्किन अभिक्रिया। पार्किन अभिक्रिया में आपको इतना ही लिखना है, बराबर नंबर आपको मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।